आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने। क्योंकि आप जानते हैं कि मैंने क्या पाया। अगर कोई दृढ़ निश्चयी है कि वो खुश नहीं हो सकता तो कोई भी किसी तरह उसे खुश नहीं कर सकता। ये एक निर्णय है जो हमें करना है कि मैं अपना जीवन दुख में नहीं बिताऊँगा। परमेश्वर का एक महान भविष्यवक्ता, बाइबल में परमेश्वर के सबसे बलशाली व्यक्तियों में से एक, जिस पर आत्मदया का दौरा पड़ा। इसलिए ये किसी के साथ भी हो सकता है, चाहे वो कितना ही परमेश्वरीय क्यों ना हो। और हम देखेंगे कि परमेश्वर उससे कैसे निपटे। अब एलिया सबसे महान भविष्यवक्ताओं में से एक था। वो अत्यधिक सामर्थ्य में रहा। अध्याय 19 पर जाते हुए हमने अभी अभी देखा कि कैसे उसने इजेबेल के 400 नकली नबियों को मारा था और मेरा मतलब उसे एक अद्भुत विजयी दिन हासिल हुआ था, विजयी दिन। और अध्याय 19 वचन एक में लिखा है, तब आहाब ने इजेबेल को एलिया के सब काम विस्तार से बताए कि उसने सब नबियों को किस प्रकार तलवार से मार डाला। तब इजेबेल ने एलिया के पास एक दूत के द्वारा कहला भेजा कि यदि मैं कल इसी समय तक तेरा प्राण उनका सा न कर डालूं तो देवता मेरे साथ वैसा ही वरन उससे भी अधिक करें। इसलिए उसने मुख्यतः ये संदेश भेजा, मुझे पता है तुमने क्या किया है। अब ये सुनो, मैं तुम्हें मार डालूँगी। मैं तुम्हारे साथ वही करूँगी जो तुमने उनके साथ किया। और वचन तीन में लिखा है, और वो डर गया। अब ये आदमी जिसने स्वर्ग से आग को आते देखा था, एक औरत से डर गया। <laughs> ये एक और पूरा उपदेश है, हम उस विषय पर नहीं जाएँगे। आप जानते हैं ये क्या कहते हैं? अगर माँ खुश नहीं तो कोई खुश नहीं। इसका एक भाग ये भी था कि वो थक गया था। उसने सेवकाई का एक भारी दिन झेला था। यदि आप सचमुच अध्ययन करें जो बाइबल में लिखा है, उसने अकेले ही इन सभी 400 नबियों के टुकड़े टुकड़े कर डाले थे। अब मैं कल्पना नहीं कर सकती कि उसके लिए किस प्रकार की ऊर्जा चाहिए, लेकिन ये एक बहुत बड़ा काम होता। मतलब मैं बस कल्पना भी नहीं कर सकती। उसके लिए प्रार्थना का वो महान दिन था और उसने आग का आह्वान किया। आग का आह्वान, मतलब ये सचमुच अद्भुत था। प्रभु की स्तुति हो। आप जानते हैं, मैं इन कॉन्फ्रेंसेस के बाद मेरे साथ भी ऐसा ही होता है। मतलब मेरा काम खत्म हुआ, मैं बर्खास्त हुई, ये बढ़िया था, और फिर हाँ, हाँ। मतलब वे लोग जो आज मेरे साथ हैं आपको बता सकते हैं। मैं बस कह रही थी, ओह वो ऐसा था, मुझे लगा कि अपनी पूरी जिंदगी मुझे सोने की जरूरत नहीं होगी।
पर बाद में जब मैं कहीं जाकर मैक्रोनी और चीज़ें खाती हूँ, जो आमतौर पर मैं नहीं खाती, पर मैं खुद को बढ़ावा देना चाहती थी। आज सुबह मैंने आपको बताया था कि अपने शरीर के लिए हमें कुछ लेना पड़ता है। और फिर मैं वापस अपने होटल के कमरे में गई और मैंने सोचा कोई इतना कैसे थक सकता है। संभवतः मैं आज रात फिर वहाँ जाऊँ और यही सब दोबारा करूँ। दो घंटे की नींद और खामोशी, और मैं यहाँ फिर खड़ी हूँ। ठीक है, एलिया थक गया था। मैं आपको कुछ बताऊँ, आपकी बहुत सी समस्याएँ, और मैं गंभीर हूँ, आपकी समस्याएँ सुलझ जाएँगी अगर आप सोएँ, विश्राम करें और कुछ ऐसा करें जिससे आप और ज्यादा और अक्सर हंस सकें। हा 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 हा, हँसते रहिए। आमीन। मैं अपने कुछ बच्चों के साथ पिछले हफ्ते बाहर गई और हम पूरा दिन खूब हंसे, और ये बहुत शानदार है, बस कितनी जोरदार हँसी। सिस्टर, मेरे जीवन में हंसने लायक कुछ नहीं है, पर ठीक है, फिर बस के नीचे ही पड़े रहो। आप जानते हैं मैंने क्या पता लगाया? अगर कोई दृढ़ निश्चयी है कि उसे खुश नहीं रहना, तो किसी भी तरह कोई उसे खुश नहीं कर सकता। ये वो फैसला है जो हमें ही करना है कि मैं अपना जीवन दुखी रहते हुए नहीं बिताऊँगी। क्या आपके लिए ये फैसला आज कोई और कर सकता है? मैं दुखी रहते हुए अपना जीवन नहीं बिताऊँगी। अब परमेश्वर का ये महान भविष्यवक्ता एक औरत से भाग रहा है, एक दिन पहले 450 नबियों को मारने के बाद, और वो उठा, वचन तीन, और वो अपना प्राण लेकर भागा और यहूदा के बेशेबा को पहुँचा, तकरीबन 80 मील दूर। मेरे ख्याल से वो इतनी भी बुरी हालत में नहीं था, यदि वो 80 मील भाग सकता था, मुझे पता नहीं। और ईज़ेबेल की दुनिया से बाहर, और मुझे ये बहुत पसंद है, लेकिन अपने सेवक को पीछे छोड़ दिया। अब यदि आप एक पिटी पार्टी के लिए तैयार हो रहे हैं तो आप किसी और को न्योता नहीं देते। अब मैं आपको सिखाऊँगी कि एक पिटी पार्टी को कैसे प्लान करना है। <laughs> और वो एक दिन की यात्रा करके जंगल में पहुँचा, क्योंकि पिटी पार्टी के लिए आपको दयनीय जगह की जरूरत है। <laughs> और वो आया और बैठ गया बिल्कुल अकेला झाऊ के पेड़ के नीचे। बस एक ज्यादा नहीं चाहिए, वो शायद सुंदर लगे। ढूंढिए ये अकेला सा लगने वाला वृक्ष जिसमें ज्यादा पत्ते ना हो, और अकेले में उसके नीचे बैठ जाइए और पूरी रेत की तरफ देखिए।
फिर उसने कहा, हे यहोवा, <laughs> अब मेरा प्राण ले ले क्योंकि मैं अपने पुरखों से अच्छा नहीं हूँ। और वो वृक्ष के नीचे सोया रहा। और देखिए, एक स्वर्ग दूत ने उसे छूकर कहा, उठ कर खा। तो अब अगर आप पिटी पार्टी प्लान कर रहे हैं तो खाने या ना खाने का इंतज़ाम भी करना होगा आपको अपने आप। व्यक्तिगत रूप से जब मैं पिटी पार्टी कर रही होती तो मैं नहीं खाती। मुझे एक तरह से भुखमरी वाली बातें पसंद हैं। मेरे ख्याल से मैं खाऊँगी भी नहीं, लेकिन कुछ लोग खाना चाहते हैं। अब स्वर्गदूत एलिया के लिए केक लाया था, तो मेरे ख्याल से केक एक अच्छी चीज है। उसने देखा और देखो वचन छह, उसने दृष्टि करके क्या देखा कि सिरहाने पत्थरों पर पकी हुई एक रोटी और एक सुराही पानी धरा है। तब उसने खाया पिया और फिर लेट गया। दूसरी बार यहोवा का दूत आया और उसे छूकर कहा, उठकर खा क्योंकि तुझे बहुत भारी यात्रा करनी है। अब यहाँ कुछ अच्छे संदेश हैं। मतलब एलिया को जो चाहिए था वो उसे इस अवस्था में भी मिला, क्योंकि उसे थोड़ी नींद चाहिए थी, कुछ अच्छा खाना, लेकिन वो फिर भी स्वयं के लिए अफसोस करता रहा। फिर वो एक अंधेरी गुफा के अंदर गया दुर्दशा में रहने के लिए। और देखिए परमेश्वर का वचन उस तक पहुँचा, हे एलिया, तेरा यहाँ क्या काम? उसने उत्तर दिया, सेनाओं के परमेश्वर यहोवा के निमित्त मुझे बड़ी जलन हुई है, क्योंकि इज़राइलियों ने तेरी वाचा टाल दी, तेरी वेदियों को गिरा दिया और तेरे नबियों को तलवार से घात किया है, और मैं अकेला रह गया हूं, और मैं केवल मैं ही हूं प्रभु जो तुझसे प्रेम करता है। ये सुनने में कैसा लगता है? अपने परिवार में मैं ही एकमात्र मसीही हूं प्रभु, और ये मेरे लिए बहुत कठिन है। शायद आपने ही प्रार्थना की थी कि प्रभु आपका इस्तेमाल करें। ओ नहीं, मेरे ख्याल से वो कोई और था। ओके, तो परमेश्वर ने उससे कहा, वचन ग्यारह, निकलकर यहोवा के सम्मुख पर्वत पर खड़ा हो। और यहोवा पास से होकर चला और यहोवा के सामने एक बड़ी प्रचंड आंधी से पहाड़ फटने लगे और चट्टानें टूटने लगी। मतलब प्रभु बस चीजें तोड़ रहे थे और आप सोचेंगे इससे वो सीधा हो गया होगा, लेकिन वचन बारह में लिखा है, फिर भूचाल के बाद आग दिखाई दी तो भी यहोवा उस आग में न था। उसके बाद उसे एक दबा हुआ धीमा शब्द सुनाई दिया। सुनते एलिया ने अपना मुँह चादर से ढांपा और गुफा के द्वार पर बाहर जाकर खड़ा हुआ। फिर एक शब्द उसे सुनाई दिया कि हे एलिया, तेरा यहाँ क्या काम?
परमेश्वर आज कुछ लोगों से यही कहना चाह रहे हैं, शायद कुछ यहाँ और कुछ टेलीविजन के दर्शकों से। आप अपने जीवन का क्या कर रहे हैं? आप अपने दिन क्यों बर्बाद कर रहे हैं अवसाद में या अपने लिए अफसोस करते हुए, किसी से नाराज होकर जो बाहर खूब मजे कर रहा है उसे परवाह नहीं कि आप परेशान हैं। आप अपना जीवन क्यों बिता रहे हैं किसी चीज के लिए शोक मनाते हुए जो आप जानते हैं कभी आपको वापस नहीं मिलेगी? इसे भुलाकर आगे बढ़िए उन चीजों की ओर जो आगे हैं। <laughs> पहली कतार में सिर्फ चार लोग ही हैं जिन्हें यह पसंद आया। मैं मजाक कर रही हूँ। वचन चौदह, और उसने कहा, देखिए वही बात, उसे वही बात मिली भी। मुझे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा के निमित्त बड़ी जलन हुई, क्योंकि इज़राइलियों ने तेरी वाचा टाल दी और तेरी वेदियों को गिरा दिया है। वही पुराना राग, मैं अकेला ही बचा हूँ। और बार बार यही दोहराते हुए वचन पंद्रह में आप देखें कि परमेश्वर बस उससे कहते हैं, वापस काम पर जा, जा और इस राजा का अभिषेक कर, उस राजा का अभिषेक कर, और जब तू ये कर ही रहा है तो एलीशा का अभिषेक कर। ओह, मुझे हटाया जा रहा है, बेहतर है सुधर जाऊं। जब मुझे ये आत्मदया के दौरे पड़ते थे, मैं हमेशा ही अपनी पार्टी करती जो किसी कारण बाथरूम में खत्म होती। मुझे नहीं पता विशेषकर ऐसा क्यों होता, पर मैं घर भर में पोछा लगाती, खुद के लिए अफसोस करती क्योंकि डेव फुटबॉल देख रहे होते, बच्चे बाहर खेल रहे होते, हर कोई आनंद उठा रहा होता सिवाय मेरे। <laughs> चलिए भी, क्या आज यहाँ कोई मेरा रिश्तेदार है? हर कोई। भाई मैं पूरा हफ्ता इस जगह की सफाई में लगी रहती हूँ और तुम लोग बस हफ्ते के अंत में आते हो और वहां बैठे बैठे फुटबॉल देखते हो या फिर गोल्फ खेलते रहते हो। बच्चे भी खेलते हैं, किसी को मेरी परवाह ही नहीं है। मेरा क्या है, मेरा क्या है, मेरा क्या है, मेरी कोई परवाह नहीं करता। ओ, मैं मेरा क्या वाले बयान से दूर रहने की कोशिश कर रही थी। शायद बाद में, शायद अंत में, शायद कल, मैं नहीं जानती। और जब भी मैं खुद के लिए अफसोस करती, मैं शोर करते हुए काम करती, शोर करते हुए। चलिए भी, क्या यहाँ कोई महिलाएं हैं? आप करते हैं? देखिए, शोर मचा के दरवाजे और दराज पटकते हैं, सबके सामने वैक्यूम करते हैं आप। और जब मैं अंत में उस मकाम तक पहुंचती कि अब मैं रोने को तैयार हूं, मैं सबसे पिछले बाथरूम में जाती जो घर के पीछे होता, जमीन पर बैठ जाती टॉयलेट को गले लगाती, आँसू बहाती। और हाँ, तब तक मैं पहले ही वचन की शिक्षा दे रही थी। बैठक में अपने उन 25 लोगों के साथ जो मेरे साथ पाँच साल से थे। एक दिन मैंने प्रभु को ये कहते सुना, तुम क्या कर रही हो? तुम क्या कर रही हो? कोई परवाह नहीं करता। एक बार मैं सात महीने के गर्भ से फर्श पर बैठी रो रही थी, अपने आखिरी बच्चे के समय। तुम क्या कर रही हो? तुम्हें पता है कितनी मूर्ख लग रही हो? महिलाएँ बाथरूम में ही क्यों रोती हैं? क्योंकि तब हमारा काम खत्म हो जाता है। और ये इतना मूर्खतापूर्ण दिखता है। <laughs> मेरा मतलब मस्कारा बहता हुआ, आँखें लाल हैं, उनमें खून उतरा है, आप इतने खराब लग रहे होते हैं, आपके बाल अलग अलग दिशाओं में जा रहे हैं और आप और फिर मैं क्या क्या करती थी, वापस घर जाती जहाँ पर डेव होते थे। <laughs> अब मैं कोशिश कर रही थी प्रचार करने की और सामर्थ्य महिला होने की। आप पुलपिट पे सामर्थ्य और घर पर दयनीय नहीं हो सकते। और मुझे आज भी ये घटना याद है। हनी, अगर किचन जा रही हो तो मुझे आइस टी ला दोगी? एक महिला को इससे ज़्यादा गुस्सा नहीं आ सकता जब आप कोशिश कर रहे हो ध्यान आकर्षित करने की। आप जानते हैं मुझे क्या चाहिए था? मैं एक ही बात सुनना चाहती थी, हनी क्या कोई समस्या है? और उसके ऐसा कहने पर मैं कहूँगी, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मुझे कुछ हुआ है? वैसे हम सबको मनोवैज्ञानिक की कुर्सी पर कुछ देर लेटने की ज़रूरत है और आज मैं वो मनोवैज्ञानिक हूँ।
अब हम वो सब चीज़ सेंट लुइस से उठाकर लाए ताकि आप देख सकें। <laughs> दया हमेशा नकारात्मक विचारों के साथ आती है। ये हमेशा उसके बारे में होता है जो आपके पास नहीं है। <laughs> मैं आपको दो जुड़वा की कहानी सुनाती हूँ। दो जुड़वा हर तरह से एक जैसे, सिवाय इसके कि एक आशावादी था और एक निराशावादी। मतलब वो एक जैसे दिखते, एक जैसा कद, पर एक बहुत नेगेटिव था और एक बहुत पॉजिटिव। माता पिता को उसके बारे में चिंता हुई, उसे एक डॉक्टर के पास ले गए जिसने एक टेस्ट का मशवरा दिया कि निराशावादी को इस जन्मदिन पर सबसे बढ़िया रेसिंग साइकिल दो और आशावादी को एक खाद का डिब्बा दो। अंत में जब वो दिन आया, निराशावादी को नई साइकिल के बक्से की ओर ले जाया गया। उसने देखा और कहा, ओ, हो सकता है मेरी टक्कर हो जाए और मेरी टांग टूट जाए। आशावादी ने अपना खाद का डिब्बा खोला। कुछ देर चौंकने के बाद वो उत्साहित हो उठा, उछला और बाहर भागा। उसने कहा, तुम मुझे मूर्ख नहीं बना सकते, जहाँ इतनी ज्यादा खाद है वहाँ जरूर कोई घोड़े का बच्चा होगा। पता है मैंने यहाँ क्या लिखा है? नकारात्मक स्थिति में सकारात्मक सोच सीखना एक सबसे सर्वोत्तम चीज है जो आप स्वयं के लिए कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा है, इसे मैं फेसबुक पोस्ट में बदल दूँगी। आपको इंतजार करने की जरूरत नहीं सकारात्मक सोच महसूस करने के लिए। आप जो चाहें सोच सकते हैं, जानबूझकर भी। उम्मीद के सारे तर्क गायब हो जाने के बाद भी अब्राहम ने विश्वास में आशा की, क्योंकि यह उसका फैसला था। दाऊद ने कहा, मेरा क्या होता यदि मैंने परमेश्वर की अच्छाई देखने का विश्वास ना किया होता। जीवितों की इस धरती पर कुछ लोग वे होते हैं जिन्हें हम कहते हैं अन्याय के संग्रहकर्ता, जो संग्रह करते हैं और याद रखे रहते हैं जीवन में अपने साथ हुए हर अन्याय को, कि कैसे उनके साथ दुर्व्यवहार हुआ था और लोगों ने उनके लिए कुछ नहीं किया, और अपनी सारी कठिनाइयों के बारे में, और उन्होंने बस के नीचे कितना समय बिताया। और वे उन लोगों को ढूंढते हैं जो उनसे सहानुभूति जताएँ, और यदि उन्हें कोई नहीं मिलता तो वे बहुत खुश रहते हैं स्वयं पर अफसोस करते हुए। पर मैं बता दूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपसे कितना भी दुर्व्यवहार हुआ हो, आप खुद के लिए इंसाफ कभी नहीं पा सकते।
आपका इसे कोई भला नहीं होता कि आप उन लोगों से बदला लेने की कोशिश करें जिन्होंने आपको ठेस पहुंचाई, क्योंकि परमेश्वर न्याय के परमेश्वर हैं और परमेश्वर हमारे जीवन में न्याय लाएँगे। आज दोपहर में अपनी कुर्सी पर बैठी मैंने ऊपर देखा, मैं कॉन्कॉर्डेंस में गई और मैंने ये शब्द फल देखा और मैंने बहुत से शास्त्र वचनों को देखा। जब मैंने पाया कि परमेश्वर कैसे उन लोगों को फल देते हैं जो निष्ठापूर्वक उनकी खोज करते हैं, और जब वे आएँगे वे ये फल अपने साथ लाएँगे, और परमेश्वर उन्हें फल देते हैं जो वफादार हैं और जो उसकी सेवा करते हैं। और मैं बता दूँ कि यदि आपको अपने जीवन में कोई ठेस लगी है जो हम में से ज्यादातर के साथ हुआ होगा, और अपना भरोसा और विश्वास परमेश्वर में रखा है, आप उनकी सेवा में हैं, आप में कड़वाहट नहीं, नाराजगी नहीं, आप नीच नहीं, आप इसे किसी दूसरे पर नहीं उतार रहे, तो आपको फल मिलने वाला है। वेतन का दिन आ रहा है। आमीन। पर याद रखिए, आप दयनीय और सामर्थी नहीं हो सकते, ये कारगर नहीं होगा। आज का प्रचार सिर्फ मेरे लिए ही तो नहीं, बाकियों के लिए भी है ना। क्या ख्याल है कि हम आशीष संग्रहकर्ता बन जाएँ बजाय अन्याय संग्रहकर्ता बनने के? आप अपनी आशीषों के लिए एक नोटबुक रखनी क्यों नहीं शुरू करते? छोटी-छोटी विशेष बातें जो होती हैं, जो परमेश्वर आपके लिए करते हैं, वे प्रार्थनाएँ जो वो सुनते हैं। तो जब भी आपको पिटी पार्टी का लालच आए, उस किताब को देखिए, खुद से बात कीजिए। दाऊद खुद से बात करता था जब अवसाद से घिर जाता। उसने कहा, हे मेरे प्राण तो इतना दुखी क्यों है? अपनी आशा यहोवा पर रख। दूसरे शब्दों में कई बार मुझे कहना पड़ता है, ठीक है Joyce, बंद कर, आज हम वहाँ नहीं जाएँगे, पर अपनी आशीषें गिनो। आप साँसें ले रहे हैं ना, है ना? आज आप यहाँ कार चला कर आए हैं, कम से कम किसी में सवार हुए होंगे, किसी के साथ आए होंगे, यानी कोई एक तो आपकी परवाह करता है। आप आज घर जाएँगे, हो सकता है नाश्ता करें, आरामदेह बिस्तर में सो जाएँ। शायद आप नए सिरे से जन्मे हों, अगर नहीं तो आप हो सकते हैं बाहर जाने से पहले। यानी आप स्वर्ग की राह पर हैं। अच्छी खबर है कि आप नर्क नहीं जा रहे। हालेलुया! यीशु जल्दी आ रहे हैं। और आप जानते हैं, मैं कुछ उन आत्मिक आशीषों के बारे में सोच रही थी जो मेरे जीवन में हैं। अपने माँ और पिता द्वारा शोषित और दुर्व्यवहार किए जाने के बाद और अपने जीवन में इतनी ठेस पहुँचाने वाली बातें लेकर मैं आज यहाँ खड़ी होकर कह सकती हूँ कि मैं किसी पर नाराज नहीं, किसी के प्रति कड़वाहट नहीं, ये आशीष है। और परमेश्वर मेरी अगुवाई कर रहे हैं कि मैं दूसरों की मदद कर सकूँ।
यदि आपको आत्मदया की लत है तो आप एक शॉर्ट टर्म मिशन ट्रिप पर क्यों नहीं जाते? आप जल्दी इस पर विजय पा लेंगे। नहीं तो गाड़ी चलाकर इनर सिटी में जाएँ जहाँ लोगों के पास कुछ भी नहीं होता और बस पाँच दस मिनट तक ड्राइव करते रहें, आप इसे भूल जाएँगे। उदासी का सबसे बढ़िया इलाज है ये। किसी की मदद करो। मैंने लिखा है, जब परमेश्वर का प्रेम जो हम में है बाहर बहने लगता है तो ये इस बीच सब चंगा कर देता है। एक छोटी सी कहानी है एक छोटे से लड़के चैड के बारे में। वो एक शर्मीला, खामोश, छोटा सा लड़का था। किसी कारण से उसे हमेशा नजरअंदाज किया जाता और अनदेखा कर दिया जाता और इसलिए वो अपना ज्यादातर समय अकेले ही बिताता, उसके साथ कोई खेलने को नहीं था। एक दिन वो स्कूल से घर आया और वैलेंटाइन डे नजदीक आ रहा था। उसने कहा, माँ, मैं अपनी क्लास में हर एक को वैलेंटाइन बनाना चाहता हूँ। और उसका दिल डूब गया। उसने सोचा, काश वो ऐसा ना करे, क्योंकि उसने उन बच्चों को देखा था जब वो उनके साथ चलकर आया था। वो हमेशा उन बाकियों से पीछे रहता और वे हंसते और खेलते और एक दूसरे के साथ रहते थे, जबकि वो हमेशा अकेला चलता। चैड को ज्यादातर चीजों में शामिल ही नहीं किया जाता। तो माँ ने अपने बेटे की फरमाइश के साथ जाने की सोची और उसने पेपर खरीदे, गोंद और क्रेयॉन्स भी। पूरे तीन हफ्ते रात दर रात चैड ने पूरी मेहनत से थर्टी फाइव वैलेंटाइंस बनाए। खैर, वैलेंटाइन डे आया और चैड उत्साह से भरा था। उसने ध्यानपूर्वक उन्हें एक दूसरे पर रखा और एक बैग में डाला और तेजी से दरवाजे से बाहर गया। माँ ने फैसला किया कि घर आने पर वो उसके लिए कुकीज और दूध तैयार रखेगी, क्योंकि उसे पूरा यकीन था कि वो निराश होकर आएगा। उसे पता था उसे कोई वैलेंटाइन नहीं मिलेगा, एक भी नहीं। उसे ये जानकर दुख हुआ कि शायद उसे एक भी ना मिले। उस दोपहर उसने कुकीज और दूध मेज पर रख दिए। जब उसने बच्चों की आवाज बाहर सुनी, उसने खिड़की से बाहर देखा और यकीनन वे सब हंस रहे थे और चैड हमेशा की तरह पीछे चला आ रहा था। वो पहले से ज्यादा तेज चल रहा था और उसने सोचा कि वो इसलिए तेज चल रहा था ताकि जल्दी घर पहुंचे। वो अपेक्षा कर रही थी कि वो रोता हुआ घर में घुसेगा। वो अंदर आया, उसके हाथ खाली थे। उसने गौर किया कि जब दरवाजा खुला था, उसने आंसू रोके, बेटा मैंने तुम्हारे लिए गर्म दूध और कुकीज रखे हैं। पर उसने उसकी आवाज सुनी तक नहीं। वो उसके पास से निकल गया। उसका चेहरा चमक रहा था और वो बस ये ही कह रहा था, एक भी नहीं। और उसने सोचा, मैं जानती थी उसे एक भी नहीं मिला। उसने कहा, माँ मैं एक को भी नहीं भूला। मैंने हर बच्चे को वैलेंटाइन दिया, मैं एक को भी नहीं भूला। मैंने हर एक को वैलेंटाइन दिया, मैं एक को भी नहीं भूला।
चैड को चिंता नहीं थी कि उसे एक भी नहीं मिला, उसकी बजाय उसे नाज था कि वो एक भी बच्चे को वैलेंटाइन देना नहीं भूला। उसने सबको वैलेंटाइन दिया। तो कोई पिटी पार्टी नहीं थी छोटे चैड के लिए। तो अगर हम वैसे जी सकते तो क्या ये कमाल का नहीं होगा? कोई भी स्वयं के लिए अफसोस कर सकता है, लेकिन किसी को ऐसा नहीं करना चाहिए। <laughs>
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।